आज पंजाब के लिए एक एतिहासिक दिन है कई माइनों में एतिहासिक दिन है पंजाब में आम आदमी पार्टी का सीम चेहरा कौन होना चाहिए इसका हर पंजाबी को हर पंजाब के व्यक्ति को बड़ी बेसबरी से इंतजार है कई महीनों से लोग मैं जहां भी जाता था एक ही प्रश्न पूछते थे जी दूला कौन है आम आदमी पार्टी का सीम चेहरा कौन है तो मैं सबको यह कहता था सबर रखो सबर का फल मीठा होता है आपको हम ऐसा चेहरा देंगे जिस पे हर पंजाबी को गर्व होगा तो आज वो घड़ी आ गई है उसका एलान करने की हमने सीम चेहरा ढूंडने के लिए एक अलग प्रक्रिया की है पंजाब के अंदर हमने देखा की दूसरी रवायती पार्टीयां जो हैं कोई अपने बेटे को सीम चेहरा बना देते हैं कोई अपने बहो को बना देता है कोई अपने घर के आदमे को बना देता है भगवंत मान जी मेरे चोटे भाई हैं मैं अगर खुद भगवंत मान जी का नाम डिक्लेर कर देता तो कहते हैं केजरी वाल ने अपने भाई को बना दिया केजरीवाल ने भाई भतिजावाद करा है जैसे दूसरी पार्टियां करती है वैसी केजरीवाल ने करा तो हमने का नहीं ऐसे नहीं करेंगे हम पंजाब के 3 करोड लोगों से पूछेंगे कि आप बताओ कि पंजाब का CM-6 कौन होना चाहिए तो पिछले हफ़ते हम लोगों ने एक फोन नमबर जारी किया और हमने का आप कॉलिंग कर सकते हो आप वाटसेप मेसेज भेज सकते हो आप SMS भेज सकते हो तो हमारे पास 21,69,437 में रिस्पॉंस आए लगबग 21,69,437 लोगों ने अपने रिस्पॉंस दिये तो एक चीज तो सारे सर्वे भी ये दिखा रहे हैं और माहौल भी ये बता रहा है कि आम आदमी पार्टी की सरकार बनने जा रही है तो जो CM चहरा अब ऐलान होगा वो एक तरह से पंजाब का अगला CM बनने जा रहा है तो पंजाब के लोगों ने अपना अगला CM किसे चुनाए ये जो 21,69,000 वोट आए जो लोगों ने अपने रिस्पॉंस दिये उसमें कई लोगों ने मेरा नाम डाल दिया मैंने शुरू में क्या दिया था भी मेरे इसमें नहीं हूँ तो उन वोट्स को हमने invalid declare कर दिया जिसने कावी अरविंद केजरिवाल उसको हमने side कर दिया उन सारे वोट्स को जो बचे उसमें 93.3% लोगों ने सरदार भगवंतमान का नाम लिया मैं अपनी बात पूरी दो मिनट बस दो मिनट 93.3% लोगों ने सरदार भगवंतमान का नाम लिया दूसरे नंबर पे नवजोत सिंग सिद्दू थे उनको 3.6% वोट मिले तो आज आम आदमी पार्टी के तरफ से पंजाब के अगले सीम और आम आदमी पार्टी का सीम चहरा आपचारिक रूप से सरदार भगवंतमान को डिकलेर करते हुए झाल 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 झाल